Hello everyone, this is Avi Jain. Welcome to our YouTube channel Saraswati Vidya Pathshala. अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप हमारे लेटेस्ट वीडियो को देख सकें। आज हम आपको photography UGC NET visual art उसके बारे में बताएंगे। तो फोटोग्राफी को हम आज स्टार्ट करते हैं, तो आइए देखते हैं। इसमें हम बात करते हैं हिस्ट्री ऑफ कैमरा, ठीक है, कि कैमरे का इतिहास क्या रहा है, ठीक है। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट है जैसे हमारा प्रिंसिपल ऑफ कैमराज। तो जो हमारा कैमरा सिद्धांत पर कार्य करता है, किस पर कार्य करता है? सिद्धांत पर कार्य करता है। और वह सिद्धांत या वह प्रिंसिपल क्या है? कैमरा ऑब्स्क्यूरा। क्या है? कैमरा ऑब्स्क्यूरा, ठीक है। अब कैमरा ऑब्स्क्यूरा, जो ऑब्स्क्यूरा है वो कौन सी भाषा का शब्द है? वो लैटिन भाषा का शब्द है। कौन सी भाषा का शब्द है? लैटिन भाषा का शब्द है। और जिसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ है डार्क चैम्बर। क्या है? डार्क चैम्बर, ठीक है। इंग्लिश में डार्क चैम्बर है और हिंदी में इसको बोलते हैं अंधेरे वाला कमरा, ठीक। यह नाम एक इन्वेंशन को दिया गया नाम है, जो क्या होता है, जो किसी तस्वीर को बनाने के काम आता है, ठीक है। किसको बनाने के काम आता है? किसी तस्वीर को बनाने के काम आता है। यह इन्वेंशन फोटोग्राफी की पहल भी थी, ठीक है। स्टार्टिंग जो थी इन्वेंशन फोटोग्राफी की थी, ठीक। अब कैमरा ऑब्स्क्यूरा क्या है और यह काम कैसे करता है, ठीक है, अब हम इसके बारे में बात करेंगे। तो कैमरा ऑब्स्क्यूरा जो होता है, एक सिंपल कैमरा ऑब्स्क्यूरा जो होता है वो एक सिंपल बॉक्स होता है, ठीक है। इसका साइज क्या होता है? एक बड़े कमरे जितना होता है और उस बॉक्स में एक छोटा सा होल होता है, ठीक है। जैसे ये बॉक्स हो गया और इसमें क्या हो गया, इसमें एक छोटा सा होल हो गया, ठीक है। और इस होल होता है, छेद होता है, जिससे लाइट उस होल के जरिए जो इसके पीछे की दीवार होती है वो क्या होती है, इस पर पड़ती है, ठीक है। इस होल के जरिए किस पर पड़ेगी? इस दीवार पर पड़ेगी, ठीक है। और सामने रखे वस्तु की परछाई दीवार पर दिखाई देगी। जो भी वस्तु सामने रखी हुई होगी उसकी परछाई किस पर दिखाई देगी? इस दीवार पर दिखाई देगी। किसके माध्यम से? इस होल के माध्यम से, ठीक है। जिससे वह कमरे के अंदर जो बैठा आर्टिस्ट है वो पेपर के जरिए इसको ट्रेस कर लेता है, ठीक है, उस वस्तु को ट्रेस कर लेता है जो उस पर दिखाई देती है। तो इस तरह से कैमरा ऑब्स्क्यूरा जो होता है वो अपना वर्क करता है। और वह, और जो ये होल होता है ना, जो ये होल होगा जिसमें से ये जाएगी लाइट, ये होल जितना छोटा होगा ना, पिक्चर उतनी ज़्यादा शार्प दिखाई देगी, उतनी अच्छी दिखाई देगी। लेकिन क्या होगा, रोशनी कम हो जाएगी। तो इसमें एक समस्या यह भी थी, जो आकृति दीवार पर पड़ती थी वह उल्टी पड़ती थी। जैसे सपोज ये होल से हाँ, लाइट गई, ठीक है, तो ये लाइट क्या गई, कम गई, रोशनी कम दिखाई दी। और इसमें क्या होता था, जो भी हम डालते थे लाइट्स वगैरह, उसके जरिए क्या होता था, जो इमेज होती थी वो उल्टी दिखाई पड़ती थी, ठीक है। जो हम क्लिक करेंगे वो क्या होगा, उल्टा दिखाई देगा इसमें। तो उसके लिए क्या किया था, उसके लिए अठारहवीं शताब्दी में शीशे का यूजिंग मिरर, मिरर का शीशे का यूज़ होने लगा था, जिससे क्या होता है, जो उल्टी दिखने वाली आकृति होती थी वो सीधी दिखने लगी, ठीक है। उल्टी आकृति कैसी दिखने लगी थी, सीधी दिखने लगी थी, ठीक है, उल्टी आकृति सीधी दिखने लगी थी। तो इस प्रकार से क्या हुआ, आ, सबसे पहले कैमरा ऑब्स्क्यूरा के बारे में भी पता लगाया था। वो किसने पता लगाया था, वो सबसे पहले कैमरा ऑब्स्क्यूरा के बारे में पता चाइनीज़ फिलोसोफर थे मोती, उन्होंने इसके बारे में पता लगाया था, ठीक है। वैसे इनका बॉन्ड जो होता था 470 बीसी से तीन सौ इक्यानवे बीसी है बॉन्ड टाइम, वह पूछा नहीं जाता है फिर भी बता दिया आपको, ठीक है। तो जो चाइनीज़ फिलोसोफर मोती थे उन्होंने ऑब्स्क्योर ऑब्स्क्यूरा कैमरा के बारे में पता लगाया था। अगर क्वेश्चन ये बनता है कि कैमरा ऑब्स्क्यूरा के बारे में पता किसने लगाया था, वो कौन थे, चाइनीज़ फिलोसोफर थे मोती थे, ठीक है, चाइनीज़ फिलोसोफर मोती थे, उन्होंने पता लगाया था। इसके बाद आते हैं एरिस्टोटल। अब एरिस्टोटल और बाद में क्या हुआ था, एरिस्टोटल एरिस्टोटल जो थे उन्होंने कैमरा ऑब्स्क्यूरा को अच्छे से समझा कि वो क्या चीज़ है, कैमरा ऑब्स्क्यूरा क्या है। अगर क्वेश्चन बनता है कि कैमरा ऑब्स्क्यूरा के बारे में सबसे अच्छे से किसने समझा, एरिस्टोटल ने समझा है। एरिस्टोटल दे सकते हैं कि एरिस्टोटल का कैमरा ऑब्स्क्यूरा के बारे में क्या रिलेशन है, मतलब क्या रिलेटिव्स है। तो ये क्या है कि इन्होंने कैमरा ऑब्स्क्यूरा के बारे में बहुत अच्छे से समझा था, ठीक है। फिर क्या हुआ, और कैमरा ऑब्स्क्यूरा बनाने वाले इराकी इराकी साइंटिस्ट थे जिनका नाम क्या था, अबन एल हेथम, ठीक है, था। उन्होंने क्या किया, इन्होंने कैमरा ऑब्स्क्यूरा को बनाया है। कैमरा ऑब्स्क्यूरा को किसने बनाया है, कैमरा ऑब्स्क्यूरा को इराकी साइंटिस्ट अबन एल हेथम, इन्होंने कैमरा ऑब्स्क्यूरा को बनाया है, ठीक है।
लियोनार्डो दा विंची ने सन 1490 में सन 1490 में इमेज को ट्रेस करने का तरीका खोज लिया था।
अब क्या हुआ कि सन 1700 में क्या हुआ, सन 1700 में जो कैमरा ऑब्स्क्यूरा था वो सभी लोगों के लिए क्या हो गया, बहुत आम हो गया, ठीक है। फिर क्या हुआ, फिर सन 1826 में, कब, 1826 में सर जोसेफ जो थे, ठीक है, सर जोसेफ ने दुनिया का सबसे पहला कैमरा पिन होल कैमरा, जो पिन होल कैमरास के नाम से है, वो उन्होंने वे बनाने में सफल हुए। Sir Joseph has succeed in making pin hole camera. तो सन 1826 में 26 में सर जोसेफ जो थे वो पिन होल कैमरास बनाने में सफल हुए। और सर जोसेफ को क्या कहा जाता है, सर जोसेफ को फादर ऑफ फोटोग्राफी के नाम से भी जाना जाता है कि फादर ऑफ फोटोग्राफी किसे कहा जाता है, फादर ऑफ फोटोग्राफी सर जोसेफ को कहा जाता है। ये क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, ठीक है। तो जब फादर ऑफ फोटोग्राफी ने सिल्वर क्लोराइड को, मतलब जो सर जोसेफ थे उन्होंने सिल्वर क्लोराइड को एक पेपर के जरिए इमेज एक्सपोज कराया, तो इमेज एक्सपोज जो पेपर पर कराते थे वह बहुत जल्दी फेड हो जाते थे, ठीक है। क्या बताया हमने कि जब फादर ऑफ फोटोग्राफी ने सिल्वर क्लोराइड को, किसको, सिल्वर क्लोराइड को पेपर पर पेपर के जरिए इमेज एक्सपोज कराया। पेपर के जरिए क्या करवाया, इमेज को एक्सपोज कराया। तो इमेज एक्सपोज जो पेपर पर कराते थे वो पेपर क्या हो जाता था, वो बहुत जल्दी फेड हो जाता था, ठीक है। तो फिर सर जोसेफ व लुइस जैगरिन थे, सर जोसेफ सर जोसेफ और लुइस जैगरिन थे, उन्होंने सिल्वर क्लोराइड को किस में बदला, विटमैन में बदला, विटमैन से बदला और उन्हें पता चला कि पिक्चर फीड फेड होने की जो प्रॉब्लम है वो उन्होंने ख़त्म कर दी, ठीक है। फिर क्या हुआ, पर जो पिन होल कैमरा की जो स्क्रीन पर पिक्चर टाइमिंग आने की थी वो घंटों तक होती थी, ठीक है। जो भाई फीड होने की जो फेड होने की जो प्रॉब्लम थी भाई वो तो ख़त्म हो गई, ठीक है। लेकिन जो पिन होल कैमरा, जो पिन होल कैमरा है उसकी स्क्रीन पर, ठीक है, पिन होल कैमरा की स्क्रीन पर जो पिक्चर आने की टाइमिंग होती थी ना वो घंटों तक होती थी। तो सर जोसेफ ने और लुइस जैगरिन ने इमेज एक्सपोजर के लिए मरकरी फ्रेम का यूज़ किया, ठीक है। अब पिक्चर टाइमिंग को कम करने के लिए, एक वो घंटों तक थी तो उसकी टाइमिंग को कम करने के लिए उन्होंने किसका यूज़ किया, उस उन्होंने मरकरी फ्रेम्स का यूज़ किया। तो ये क्वेश्चन बन सकता है कि पिन होल कैमरा की स्क्रीन पर पिक्चर आने की टाइमिंग को कम करने के लिए किस चीज़ का यूज़ किया गया था, मरकरी फ्रेम्स का यूज़ किया गया था। और किसने किया था, सर जोसेफ व लुइस जैगरिन ने इसका प्रयोग किया था, ठीक है ना। तो इससे क्या हुआ था, मरकरी फ्रेम का यूज़ किया जिससे एक्सपोजर का टाइम घंटों से किसमें बदल गया, मिनटों में बदल गया। किसमें बदल गया, मिनटों में बदल गया। तो घंटों से मिनटों में इसका टाइम बदल गया और किसके द्वारा बदल गया, मरकरी फ्रेम्स के द्वारा बदल गया। और किसने बदला, लुइस जैगरिन और सर जोसेफ के द्वारा इसका टाइम बदला गया मरकरी फ्रेम्स का यूज़ करके, ठीक है। अब और अठारह सौ उनतालीस में क्या हुआ, ये प्रोडक्ट पब्लिक के लिए, प्रोडक्ट पब्लिक के लिए अवेलेबल हो गया। कौन, तो क्या हुआ, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स के बाद, इस तरह से बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स हुए हैं, तो उनके बाद क्या हुआ, द प्रोसेस ऑफ, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट के बाद the process the process of plate based photography, ठीक है। तो the process of plate based photography का क्या हुआ, इम्प्रूव हुआ और अट्ठारह सौ चौरासी में कैमरा जो है वो हमेशा के लिए बदल दिया गया, ठीक है, बदल दिया। और क्या हुआ, न्यूयॉर्क के, क्या था, न्यूयॉर्क के जॉर्ज ईस्टमैन ने ड्राइजेल का डिस्कवर किया। ड्राइजेल का क्या किया उन्होंने, डिस्कवर किया। किसने किया था, जॉर्ज ईस्टमैन ने किया था। किसने किया था, जॉर्ज जॉर्ज ईस्टमैन थे, उन्होंने क्या किया था? उन्होंने ड्राइजेल को डिस्कवर किया था। और जॉर्ज ईस्टमैन ने 1888 में, किसमें? 1888 में कोडेक कोडेक कंपनी स्टेबल की। कौन सी कंपनी स्टेबल की? कोडेक कंपनी स्टेबल की और कोडेक कंपनी रिवॉल्यूशन निकला निकला, ठीक है। और कोडेक ब्राउनी लॉन्च्ड हुआ, ठीक है। कोडेक कंपनी रिवॉल्यूशन निकला और कोडेक ब्राउनी लॉन्च्ड हुआ। तो फरवरी उन्नीस सौ फरवरी 1900 इसने टेक्नोलॉजी को लोगों तक पहुंचाया। किसने? कोडेक ब्राउनी लॉन्च्ड हुआ और उसने फरवरी 1900 इसने टेक्नोलॉजी को लोगों तक पहुंचाया, ठीक है। कोडेक बहुत पॉपुलर कैमरा इस तरह से बन गया। जो कोडेक है वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर कैमरा बन गया। तो कोडेक ब्राउनी लॉन्च, जो कोडेक कैमरा है वो किसके द्वारा लॉन्च हुआ? जॉर्ज ईस्टमैन के द्वारा लॉन्च हुआ। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में बन सकता है, इस पर ध्यान दीजिएगा, ठीक। अब हम अपने क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है फोटोग्राफी। फोटोग्राफी का निर्माण कब हुआ, मतलब फोटोग्राफी की शुरुआत कब हुई? फोटोग्राफी की जो शुरुआत हुई है वो पाँचवीं सदी में हुई है। कब हुई है? पाँचवीं सदी में हुई है। और किसने की है? एक चीनी साहित्यकार हैं, अभी मैंने आपको पढ़ाया भी है, बताया भी है। जो चीनी साहित्यकार है जिनका नाम क्या है? मोती है। उन्होंने क्या किया है? उन्होंने फोटोग्राफी की शुरुआत की है, ठीक है। अब बात करते हैं फोटोग्राफी शब्द की। फोटोग्राफी शब्द जो है वो इंग्लिश लैंग्वेज का शब्द है, एक अंग्रेजी शब्द है फोटोग्राफी, ठीक है। तो अब जिसका हिंदी अर्थ क्या होगा? इसका हिंदी अर्थ होगा छायांकन। क्या होगा? छायांकन होगा। अंग्रेजी में इसको हम फोटोग्राफी बोलते हैं, लेकिन हिंदी में इसको हम छायांकन बोलते हैं, ठीक है। अब जो फोटोग्राफी शब्द है ये ग्रीक भाषा के, किस भाषा के? ग्रीक भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है। कौन सी भाषा के? ग्रीक भाषा के, ठीक है। जिसमें पहला शब्द कौन सा है? फोटो होगा, और दूसरा शब्द कौन सा है? ग्राफोस है, ठीक है। पहला फोटो है, दूसरा ग्राफोस है। अब फोटो का अर्थ क्या है? फोटो का अर्थ प्रकाश है और ग्राफोस का अर्थ क्या है? चित्र है। फोटो का प्रकाश और ग्राफोस का अर्थ चित्र है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपने जान लिया कि फोटोग्राफी की शुरुआत कब हुई और उसको किसने, किसने इसकी शुरुआत की है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 102, ऑब्स्कुरा कैमरा का सृजन किसने किया? ठीक है, ऑब्स्कुरा कैमरा का जो सृजन किया, जो बनाया है, वो किसने बनाया है? अबन अल हैथम ने बनाया। किसने बनाया है? अबन अल हैथम ने बनाया है। और जो ये अबन अल हैथम है, ये क्या थे? ये इराक के एक प्रसिद्ध साइंटिस्ट थे। क्या थे ये? इराक के, इराक के एक प्रसिद्ध साइंटिस्ट, एक फेमस साइंटिस्ट थे, ठीक है, और ये गणितज्ञ भी थे, प्रकाश के शास्त्रीय दार्शनिक भी थे, ठीक है। इन्होंने विश्व स्तर पर प्रथम कैमरे का निर्माण किया था। पहला कैमरा जो बनाया था विश्व स्तर पर वो इन्होंने अबन अल हैथम ने बनाया था, ठीक है। तो इनको हम क्या कह सकते हैं, इस इनको हम father of father of modern optics भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? Father of modern optics, father of modern optics, ठीक है। तो इनको हम फादर ऑफ मॉडर्न ऑप्टिक्स भी कह सकते हैं। किनको? अबन अल हेथम को, ठीक है। तो अब क्या हुआ था, जो मैंने भी पहले बताया था, कमरे में इन्होंने सबसे पहले कमरा बनाया, पिनहोल कमरा कह सकते हैं, लेंसिंग कैमरा। तो एक बार प्रकाश में प्रयोग कर रहे थे, इन्हें समझ नहीं आया, रोशनी सीधी चलती है, टेढ़ी मेढ़ी नहीं, और जब रोशनी सीधी चलती है और छोटे सुराख की तरफ जाती है तो उसमें जाकर वह क्या हो जाती है, उल्टी हो जाती है। तो इससे प्रेरणा लेकर इन्होंने क्या करा, कैमरे को बनाया। एक डिब्बा बनाते हैं, उसे अंधेरे में रखते हैं और बारीक सुराख है। तो इस प्रकार से इन्होंने क्या किया, कैमरे को बुक किया, क्रिएट किया। तो सन सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में क्या हुआ, सन सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में ऑब्स्कुरा कैमरा, ठीक है, या पिन, जो पिनहोल कैमरा, इसका छोटा रूप विकसित हुआ, ठीक है, सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर 103, सबसे पहले फोटो स्टूडियो कहाँ खोला गया था? तो सबसे पहले भारत में फोटो स्टूडियो कोलकाता में 1849, अठारह सौ उनचास ईस्वी में खोला गया था, ठीक है। इसके बाद 1850 ईस्वी में कहाँ खोला गया था? मुंबई में खोला गया था। कहाँ खोला गया था? मुंबई में, ठीक है। और फिर इसके बाद इंदौर वगैरह, मद्रास, अन्य जगहों पर भी फोटोग्राफी की जाने लगी थी। तो सबसे पहले फोटो स्टूडियो कहाँ खोला गया था? कोलकाता में अठारह सौ उनचास। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 104, बंगाल फोटोग्राफी सोसाइटी की स्थापना कब हुई? ठीक है, तो जो बंगाल फोटोग्राफी सोसाइटी की स्थापना हुई थी वो सन अठारह सौ छप्पन ईस्वी में हुई थी। और किसने की थी? आश्रयदाता जयपुर के थे राजा सवाई राम सिंह। क्या नाम था? सवाई राम सिंह राजा थे ये, इनका नाम क्या था? सवाई राम सिंह। और कहाँ के थे ये? जयपुर के थे, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया था? बंगाल फोटोग्राफी सोसाइटी की स्थापना की थी अठारह सौ छप्पन ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 105, विश्व स्तर पर 35 एम एम कैमरे का निर्माण किसने किया? 35 एम एम कैमरे का निर्माण किसने किया था? ऑस्कर बर्नैक ने किया था। तो जो ऑस्कर बर्नैक थे 1924 में, ऑस्कर बर्नैक ने कब? 1924 ने चौबीस में ऑस्कर बर्नैक ने पहली बार 35 एम एस पैंतीस एम एस कैमरा लीसिया का निर्माण किया था। कैमरा लीसिया, किसका? कैमरा लीसिया का निर्माण किया था, जिसमें शटर स्पीड और अपर्चर लेंसों के साथ साथ दृश्य देखने के स्थान के द्वारा किरण केंद्रित करने की सुविधा भी थी। ठीक है, इसमें शटर स्पीड और अपर्चर लेंस भी थे। तो इसके साथ साथ उसमें किरण केंद्रित अपना रेस छोड़ने की जो थी, रेस को केंद्र सेंटर में लाना, इसकी भी सुविधा थी। ठीक है, तो क्वेश्चन बन सकता है कि विश्व स्तर पर पैंतीस एम एम कैमरे का निर्माण किसने किया था? वो ऑस्कर बर्नैक ने किया था। और कब किया था? 1924 में। ठीक है, तो इसके बारे में थोड़ा और डिटेल में बताऊंगी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कि शटर स्पीड क्या है। एक तो शटर स्पीड के बारे में बताऊंगी कि शटर स्पीड क्या है, और एक आपको अपर्चर के बारे में बताऊंगी कि अपर्चर क्या है, क्योंकि कैमरेज में मेनली ये दोनों चीज़ और एक आईएसओ है, ये तीन चीज़ होती हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है ना, मेरी नेक्स्ट वीडियो एक आज है, एक कल अपडेट हो जाएगी, तो आप देखना ना भूलिए। ठीक, तो इनके बारे में मैं आपको इसमें बताऊंगी। ठीक, तो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 106, विश्व स्तर पर प्रथम रोलर फिल्म किसने बनाई थी? ये बनाई थी जॉर्ज ईस्टमैन ने। किसने बनाई थी? जॉर्ज ईस्टमैन ने विश्व स्तर पर प्रथम रोलर फिल्म बनाई थी। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 107, विश्व स्तर पर पोलोराइड कैमरे का निर्माण किसने किया? ठीक है, विश्व स्तर पर पोलोराइड कैमरे का निर्माण किसने किया? वो एडविन एच थे, उन्होंने इसका निर्माण किया था। ठीक है, और क्या हुआ था 1978 में, 1978 में पोलोराइड, पोलोराइड पाँच गुना सत्तर, ठीक है, फाइव इंटू सेवेंटी, ठीक, कैमरा प्रथम एस एल आर क्या था? कैमरा प्रथम, सॉरी, कैमरा प्रथम एस एल आर कैमरा बनाया। ठीक है, 1978 में क्या हुआ? पोलोराइड पाँच गुना सत्तर कैमरा प्रथम एस एल आर कैमरा बनाया। इसमें क्या था? इसमें ऑटोफॉक्स पद्धति लगी थी, ऑटोफॉक्स इसमें पद्धति लगी थी। तो पूछा जा सकता है कि 1978 में कौन सा कैमरा बना था, कैसा कैमरा बना था, तो कैमरा एस एल आर बनाया गया था। और या फिर ये भी पूछा जा सकता है कि ऑटोफॉक्स पद्धति किसमें लगी थी, ऑटोफॉक्स पद्धति, ठीक है, ऑटोफॉक्स पद्धति जो थी वो किसमें लगी थी, ऑटोफॉक्स जो पद्धति लगी थी वो किसमें लगी थी, वो इसमें एस एल आर कैमरा में लगी थी। किसमें? एस एल आर कैमरा जो था उसमें लगी थी, मतलब सिंगल लेंस रिफ्लेक्टर, जिसको बोलते हैं सिंगल लेंस रिफ्लेक्टर, ठीक है, इसमें इसकी पद्धति लगी थी। तो ये 1978 में पहला एस एल आर कैमरा बनाया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ये एट लिखा गया है, वन हंड्रेड एट है। फोटो बनाने के लिए किस पेपर का इस्तेमाल किया जाता है? तो फोटो बनाने के लिए जो पेपर यूज़ होता है वो ब्रोमाइड पेपर होता है, ठीक है, ब्रोमाइड पेपर होता है, जैसे कि hard paper, silk paper, normal paper, soft paper, matte paper. तो इन पेपर का क्या होता है, यूज़ होता है, ठीक है। तो फोटो बनाने के लिए कौन सा पेपर यूज़ होता है, ब्रोमाइड पेपर यूज़ होता है। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है जो मैंने आपको इसमें करवाए हैं और ये एग्जाम में पूछे भी जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number one hundred nine, film film develop करते समय, फिल्म डेवलप करते समय किस लाइट का प्रयोग करते हैं? जब हम फिल्म को डेवलप करते हैं तो किस लाइट का प्रयोग करते हैं? उस समय हम ग्रीन लाइट का प्रयोग करते हैं। कौन सी लाइट यूज होती है? ग्रीन लाइट यूज होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वन हंड्रेड टेन, प्रिंट बनाते समय किस, भाई अगर हम फिल्म डेवलप कर रहे हैं तो उस समय ग्रीन लाइट यूज हो रही है, और जब हम उसका प्रिंट बनाते हैं तो उस समय किस लाइट का प्रयोग होता है? रेड लाइट का यूज होता है, ठीक है। तो फ्रेंड अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और हमारा नेक्स्ट वीडियो आपको कल ही मिल जाएगा फोटोग्राफी के बारे में, जिसमें हम आपको अपर्चर का और इसका शटर स्पीड का और आईएफओ इत्यादि, मतलब इन सब चीज़ों के बारे में हम आपको बताएंगे, अच्छे से बताएंगे और रोल की माप बताएंगे। तो आप नेक्स्ट वीडियो देखना ना भूलिए। और हमारा टेलीग्राम ग्रुप भी बना हुआ है, आप उसको भी ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम के दो ग्रुप हैं जिसमें डिस्कशंस भी होता है और एक में हम अपनी वीडियो डालते हैं और क्या नाम है, हम कुछ नोट्स भी उस पर अपडेट कर देते हैं। तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब, चैनल पर भी ज्वाइन हो जाइए और हमारे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। फिर वीडियो को ज़रूर लाइक एंड शेयर कीजिए, ठीक है। तो थैंक यू वेरी मच.